Hi everyone, welcome back to my channel, my name is Anil और Angular की studio का नदरम बात करने वाले हैं component की, सबसे पहले मैं आपको points ही दिखा देता हूँ ये points हैं, जो इस video में cover करने वाले हैं component होता क्या है, उसका file structure समझेंगे, कैसे काम करता है वो समझेंगे, इसको edit करके देखेंगे, files edit करके देखेंगे एक नया component बनाएंगे, उसको भी use करके देखेंगे, हम कैसे उसको use कर सकते हैं, सबसे पहले component होता क्या है component एक piece of code होता है basically, जिसको हम बार-बार use कर सकते हैं जैसे की ordinary language में क्या होता है, कि हम एक function नमना लेते हैं और function को बार-बार use कर सकते हैं, similar तरीके से component होता है but इसके अंदर ये खाल एक function नहीं होता है, angular के हिसाब से तीन चार फाइलों का group होता है जिसके अंदर, मैं आपको फाइल हम दी होंगा, html file, style की file, jsq file, सारी files आती है और उसको हम reuse कर सकते हैं, अच्छा reuse कैसे कर सकते हैं, मालो कि pagination बनाया आपने या फिर sidebar बनाया आपने header बनाया वो आपको हर एक page के उपर चाहिए होता है तो बार बार तो हर एक file के अंदर नहीं लिख होगे, तो उसको एक component बना लेंगे हम उसको और उसको बाद में reuse कर लेंगे ठीक है, तो यह तो होगा basically की component होता क्या है, अब इसको समझते हैं समझने के लिए मैं फाइल का structure, हमारे folder structure खोलता हूँ है, पिछली वीडियो के अंदर मैंने एंगलर कैसे इंस्टॉल कर रहा था, और कैसे इसका file structure क्या होता है, वो सारे चीज़े देखी देगर आपने वो नहीं देखी हो, तो पूरी playlist का link description box में दिया हुआ है, वहाँ से आप दिख सकते हो, ठीक है, सबसे पहले मैं सारे folder collapse कर देता हूँ, आप सबसे पहले जाएंगे .ts, तो ये चारों file हैं मिलके, actually, अपना एक component बनाती है, ठीक है, तो इसके अंदर उसका style हो गया, HTML हो गया, और ये spec. ये testing के लिए काम में आती है, बाद में, जब जोनी test cases करते हैं, भी basic level पे इसको हम नहीं जिरने वाले, ठीक है, तो इसके बारे में कुछ discuss भी नहीं करें होगे, और बाद में होता है, app.component.ts file, इसके अंदर हमारा JavaScript पर code लिखते हैं, ठीक है, तो ये पूरा एक component बनाते हैं, इसके अंदर आ रहते हैं, so मैं सबसे पहले आपको open करके दिखाता हूँ, app.component.js, देखें, इसके अंदर इनो क्या करा हुआ है, सबसे पहले इसका ना अपने हिसाप से modify भी कर सकते हो, but default structure यह होता है, जो कि best रहता है मेरे हिसाप से at a beginner level, okay, यह हो क्या, इसके बाद में यहाँ पर HTML लिखा हुए, बहुत सारा, यह HTML हम delete करेंगे, यह जो सारा output आपको दिख रहा है, यह यहीं से दिख रहा है आपको, ठीक है, चाहो तो आप य इतना ही output दिख रहा है, ठीक है, simple, तो अब CSS भी चाहो तो आप उड़ा सकते हो, वैसे CSS में है नहीं, और अड़ाने के लिए कुछ है नहीं, तो कुछ लिखी नहीं होगी, बढ़ चाहो तो आप यहाँ पर directly लिख सकते हो, जैसे कि H1 था, और चौन का selector बनाने के बाद में, color, let's say मैं इसके अंदर कर देता हूँ अभी के लिए blue, ठीक है, और मैं यहाँ पर चेक करता हूँ, इसको यहाँ पर directly style apply हो गया, ठीक है, तो यह होगा कि हम style कैसे apply कर सकते हैं, यह होगा, let's say कि अगर आपको यह file का नाम चेंज करने तो आप कैसे कर सकते हो, देखे, component dot js के अंदर जाएंगे, तो इसके अंदर मान लो कि मैं इसको नाम रिक द देता हूँ, one यहाँ पर, तो क्या होने वाला है, तो देखे, जैसे आप यह गरोगे, आपको यहाँ पर दिखेगा error, कि भीया, कुछ ने कुछ गड़ बढ़ हो गया, तो तभी आप क्या करोगे, इसको file का नाम समझ में नहा रहा, तो आप इस file का नाम भी यहाँ पर change कर स यह तो होगा कि एक component के बारे में, अब यह component हमारी app के अंदर कैसे चल रहा है, ठीक है, भाई, यह सबसे पहले एकदम से यहाँ कैसे आगया, यह वाली देखने वाली बात है, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा, index.html file के अंदर, इसके अंदर देखे, आपको क्या लिख मुझे कौन सा component उठाना है, घर आप महार कोई और component होगा ना, इस नाम से, तो वो भी यहाँ पर उठके इसी तरीके से आचाएगा, माल हो कि मैने user component बनाया, और मैं directly यहाँ पर कर देता हूँ, तो app वाले component को नहीं उठाएगा, फिर वो user वाले component को उठाएगा, ठीक है, य यहाँ तो आप manually भी बना सकते हो, लेकिन manual कैसे बनाऊगे, यहाँ पर जागे component अड़ करोगे, फिर बाद में काफी सारी चीज़ आड़ करनी बढ़ती है, ठीक है, तो हम command line से करेंगे, command line बहुत simple होती है, ng generate component यह इसका short form है, और component का नाम, let's say मैंने component का नाम एक दिया, user list, ठीक है, जैसे मैंने अंडर करा, तो आप देखोगी, इसने चार फाली create कर दिया है, यहाँ पर, अब यहाँ पर आ रहे हो आपिस, तो यहाँ पर देख सकते हो, इसने अपना component यहाँ पर बना दिया है, अपने तरीके से, ठीक है, एक चीज़ हो रहा है, जैसे कि मैंने इसक अंडर कुछ-कुछ लिखा भी हुआ है, ठीक है, user list, अब मैं इसको यहाँ पर कैसे देख सकता हूँ, यह, देखे, सबसे पहले क्या करना पड़ता है, आपको जाना पड़ता है, यह एंगलर CLI ने, जो हमने command चले ने, उसने अपने आप कर दिया, बट, manual बनाओगे, आप आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा, app.module.ts के अंदर, यहाँ पे जाके, आप इसको यहाँ पे इंपोर्ट करो, और यहाँ पे declaration के अंदर एड़ गर दो वस, ठीक है, बट, CLI ने हमारे लिए अपने आप यह खुद से गाम गरते है, तो मैं recommend करो हूँ है, कुछ नहीं कर तो कहां से उठाना है, क्या उठाना है, तो आप कर सकते हो, इसकी ts file में जाओ, उसका selector उठा लो, पूरा अपूरा से selector, यहाँ पे आके, इसको इस तरीके से open करो, और बंद करो, और अब देखो, यहाँ पे, user list works, यानि कि यह वाला, जो हमारा component था ना, आपको इसके screen ल ठीक है, इसको match to करते हो, ताकि थोड़ा सा हमें बढ़ा दीखे यह, तो आप देख सकते हो, थोड़ा सा time लिए, reload होन के अंदर, और यह तरीके से काम कर रहा है, तो यह था component के बारे में, कुछ समझ नहीं है, कुछ confusion है, तो मुझे comment box में पूछ लीजेगा, और जो अगली